नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं gobhi ki goli, जो कि हम खास ट्रिक से बनाएँगे। ऐसी ट्रिक जिससे कि हम इसे डीप फ्राई भी करेंगे, फिर भी इसके अंदर ऑयल बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो ये gobhi ki goli बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए गोभी का फूल। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। गोभी के फूल को हमें कद्दूकस कर लेना है। कुछ इस तरीके से हम कद्दूकस कर लेंगे और इस गोभी के कद्दूकस किए हुए गोभी में हम डालेंगे यहाँ तीन चार हरी मिर्च, जिसे हमने बारीक काट लिया है। और इसके साथ ही थोड़े से करी के पत्ते हैं जिसे हमने बारीक कट किया है। एक टीस्पून डालेंगे चिली फ्लेक्स और स्वाद के अनुसार इसमें डालेंगे नमक। क्वार्टर कप इसमें डालेंगे हम suji का, क्वार्टर कप इसमें हम डालेंगे besan का और साथ ही इसमें डालेंगे क्वार्टर कप गेहूँ का आटा। तो ये सारी चीज़ें हेल्दी हैं, तो बहुत ही हेल्दी वे में ये gobhi ki goli हम बनाने वाले हैं। gobhi ki goli को सॉफ्ट बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल, जिससे कि ये gobhi ki goli अंदर से सॉफ्ट बने, बाहर से क्रिस्पी बने। तो इस तरीके से दो चम्मच इसमें हम कुकिंग ऑयल डाल के इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करते जाएँगे, क्योंकि यहाँ पे हमें आटे के जैसे इसको लगाना है। तो यहाँ पानी का हम यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। कद्दूकस किए हुए गोभी में थोड़ा सा पानी निकल जाता है, जिससे कि ये आटा आराम से लग जाएगा। अगर थोड़ा सा भी गीला ये आटा रह जाता है तो इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा इस पर ऊपर से और मिला के इसे हम रोटी के आटे के जैसा हम लगा लेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा इसमें और मिक्स करते हुए इसे आटे के जैसे लगा लेंगे। जितनी ज़रूरत होगी उतना आटा लगाएँगे। तो देखिए यहाँ पे हमने आटे को लगा लिया है। इसकी गोली बनाने के लिए हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएँगे। उसके बाद मनपसंद आकार की गोलियाँ हम बना लेंगे, जैसी हमें पसंद है, छोटी बड़ी जैसी आपको बनानी है वैसी गोलियाँ आप एक साथ बना के रख लीजिए। इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं हम खास ट्रिक, जिससे कि इसके अंदर ज़्यादा ऑयल नहीं जाए। इस तरीके से ढेर सारा कॉर्नफ्लोर इसमें डाल के अच्छे से कोटिंग कर देंगे इनमें। चारों तरफ अच्छे से कोटिंग हो जाने के बाद इसे हम डीप फ्राई करेंगे तो इनमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं जाएगा और ये बाहर से क्रिस्पी होंगे, अंदर से सॉफ्ट होंगे। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। कढ़ाई में तेल को अच्छे से गर्म कर ले लेंगे। उसके बाद हम फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और सारी गोलियाँ एक एक करके इसमें डाल देंगे। एक बैच में जितनी गोलियाँ तल सके उतनी गोलियाँ इसमें डाल के धीमी आंच पे उलटते पुलटते हुए इन्हें सेक लेंगे। गोली में कॉर्नफ्लोर की कोटिंग के कारण ये ऑयल थोड़ा धुंधला हो गया है, पर इसका एक फ़ायदा है कि ये गोलियाँ अपने अंदर ऑयल को ज़्यादा नहीं सोखेंगी और जितना भी कॉर्नफ्लोर है वो ऑयल में निकल जाएगा।
और ये तलने के बाद जब हम गोलियाँ बाहर निकाल लेंगे तो आपको लगेगा कि ये ऑयल ऑयल बहुत गंदा हो गया है, काम नहीं आएगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको एक ख़ास ट्रिक बताती हूँ जिससे कि आपका कितना भी गंदा तेल हो, जिसमें आपने बहुत ढेर सारी चीज़ें तल ली हैं, बहुत काला हो गया है, अब वो किसी काम का नहीं है, तो वहाँ पे आप इसमें कॉर्नफ्लोर को थोड़ा सा डाल के छोड़ दीजिए। उसके बाद इस ऑयल को आप देखिएगा, इसमें एकदम साफ़ सुथरा तेल होके ऊपर आ जाएगा और जो भी गंदगी होगी वो कॉर्नफ्लोर अपने अंदर लेके नीचे बैठ जाएगा। तो आपका तेल है ना वो एकदम फिल्टर हो जाएगा। इसी तरीके से ये भी तेल हो गया था मेरा, तो मैंने इसको ऐसे ही रख दिया तो ऊपर एकदम फिल्टर होके तेल आ गया और नीचे जो भी गंदगी थी कॉर्नफ्लोर के साथ नीचे बैठ गई। तो मैंने इसे छान के फिर से यूज़ कर लिया, तो फिर से यूज ये तेल आ सकता है। तो देखिए किसे हमने तेल में डीप फ्राई किया, फिर भी इसके अंदर बिल्कुल भी ऑयल नहीं है। ये सूखी सूखी gobhi ki goli बनी है कुछ इस खास ट्रिक के कारण। तो देखिए इस तरीके से आप gobhi ki goli ज़रूर बना के देखिए, बिल्कुल भी ऑयल नहीं लग रहा है इन गोलियों के अंदर। इस खास ट्रिक के साथ बनाइए gobhi ki goli स्वादिष्ट और टेस्टी। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।